राजदानी पुलिस ने 26 लाख रुपए के अवैज सोना वा 43 लाख से अधिक की नगदी के साथ दो तसकरों को गरफतार किया है गरफतार किये गए दोनों युवक बस में सवार होकर उक्तु सोना किसी को पहुचाने के लिए निकले थे लेकिन इससे पहले ही पुलिस ने उने सोना और चान्दी के साथ धर दोचा सोमर सुबा कृष्णा नगर पुलिस को सूचना मिली कि आयोध्या निवासी अनुपम शुकला और हरियाना निवासी परमेश कुमार अवैत सोने की काला बजारी करने लखनों पहुचे हैं जिसके बाद पुलिस की टीम हरकत में आई और तुरंट चौराहों पर चेकिंग अभियान शुरू कर दिया सोना सोने सोना बरामत हुआ तो इनको वहां से हमने बनाते हुए अपने ठाने पर लाता पूछता अच्टी और इस अंदर में पूछता जारी है हम इनके जो दिविन कारवाई पार हैं इनकी मौड़े से रिंडी किया है यह क्या करते हैं इस बारे में जानकारी कर रहा है औ अभी फिलहार हल्यंबों का यह कहना है कि एक पॉइंक प्रमेश फिस सोने का अभए कारोबार करते हैं लाते हैं और vs कश た ले लएक तो इस प्रकार से इनलों लों की क्रियावुदी है और यह कहते हैं कि महीने में हम इस प्रकार से एक सोने को दूसरी जगे पहुंचाते हैं धन को दूसरी जगे और तीन से चार बार वो ट्रिप लगाते हैं जैसे सुल्टानपुर गए लगनव आए कई जगहों पर नहीं किया वारीकी से पुष्टाच कर रहे हैं तो सोने बदल के क्या सोने की बिस्केट लेते हैं अब वह आप टुक्रे टुक्रे सोने हैं उनलब नौट इना फार्म तरह कह सकते हैं तो टुक्रे ही हैं उसके सब्सक पुष्टाच की तो उन्होंने अपने नामों का खुलासा किया और ये भी बताया कि वह पिछले कई वर्सों से सोने की काला बाजारी में लिप्त हैं पुलिस ने दोनों के पास से 642 ग्राम सोना बरामत किया जिसकी कीमत करीब 26 लाख रुपए बताई जा रही है शुरुआती जाच में खुलासा हुआ है कि ये लोग सोने के इस अवैत कारोबार के जरिया टैक्स चोरी कर सरकार को चूना लगा रहे थे बीरो डिपोर्ट सत्त्योदै मीडिया